तो लास्ट टाइम हम डिस्कस कर चुके थे कि kotlin में operator क्या होता है, तो फिर से डिस्कस कर लेते हैं। तो kotlin में चार तरह का operator होता है, अर्थमेटिक operator, दूसरा होता है assignment operator, तीसरा होता है कंपैरिजन operator और चौथा होता है लॉजिकल operator. तो ये जो assignment operator होता है उसमें होता है addition, subtraction, multiplication, division, modulus, increment and decrement operator. तो इतना तरह का operator होता है अर्थमेटिक operator में। दूसरा होता है assignment operator. तो assignment operator में होता है इक्वल्स होता है, plus equals, minus equals, multiply equals, divide equals and modulus equals होता है। फिर से कंपैरिजन operator होता है, उसमें होता है smaller than, greater than, smaller than equals, greater than equals, not equals and equals to. और जो लास्ट होता है लॉजिकल operator, वो तीन तरह का होता है, एंड और, इसको हम बोलते हैं एंड, इसको हम बोलते हैं और, इसको हम बोलते हैं नॉट. तो अब हम प्रैक्टिस करने वाले देखेंगे कि कैसे हम यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम एक वेरिएबल बना लेते हैं वेर ए इक्वल्स कोई वैल्यू असाइन कर देते हैं और एक और वेरिएबल बनाते हैं जिसका नाम बी होगा और उसमें भी कुछ वैल्यू असाइन कर देंगे। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम सिंपली कर देंगे, लिखेंगे प्रिंट एलन और उसमें हम लिख देंगे ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी कर देंगे। और उससे पहले हम यहाँ पे कमेंट आउट करके लिख देंगे अर्थमेटिक operator. तो अब यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे ए प्लस बी करते हैं। अर्थमेटिक operator में क्या क्या था, प्लस था, माइनस था, मल्टीप्लाई था, डिवाइड था एंड मॉड्यूलस था। तो हम ये सब यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एक प्लस कर लेते हैं, फिर यहाँ पे हम प्लस करेंगे, फिर हम यहाँ पे माइनस कर देंगे, फिर यहाँ पे हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर हम यहाँ पे इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे प्लस करें, माइनस करें, मल्टीप्लाई और डिवाइड करें। तो अर्थमेटिक operator में जो पहला चार operator है उसको हम यहाँ पे यूज़ करें, फिर यहाँ पे हम इसको रन कर देंगे। तो इसको जैसे ही हम रन करते हैं तो यहाँ पे देखो 35 आ रहा है, 11 आ रहा है, 276 एंड 0 आ रहा है। तो जो हमारा पहला वेरिएबल है उसमें 12 स्टोर है, सेकंड वेरिएबल में से 23 स्टोर है। तो जब दोनों को ऐड करेंगे तो कुछ वैल्यू आएगा, फिर माइनस करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड करेंगे। तो इस तरह हम इस पर अर्थमेटिक operator यूज़ करेंगे तो अलग अलग वेरिएबल आएगा। तो अर्थमेटिक operator हम यूज़ करते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन कंप्लीट करने के लिए। तो जैसे कि हम यहाँ पे ऐड किए, माइनस किए, मल्टीप्लाई किए, डिवाइड किए, तो ये चार पहला अर्थमेटिक operator है। फिर यहाँ पे अगला अर्थमेटिक operator ये दिया, इसको हम मॉड्यूलस बोलते हैं। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे सिंपली हम यहाँ पे लिख देंगे प्रिंट एलन, फिर वहाँ पे हम दे देंगे बी, ठीक है। मॉड्यूलस मतलब होता है रिमाइंडर, मॉड्यूलस का मतलब होता है रिमाइंडर रिटर्न करना। तो यहाँ पे देखो इसका मतलब कमेंट आउट करके यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इसका मतलब होता है रिमाइंडर, इसका मतलब होता है रिमाइंडर। तो जैसे कि हम यहाँ पे टू बी का वेरिएबल है, बी में 23 स्टोर के बाद तो बी मॉड्यूलस ए करेंगे, तो जैसे ही हम बी को डिवाइड करेंगे ए से, तो बी को हम ए से डिवाइड करेंगे तो हमारा यहाँ पे क्या रिमाइंडर आएगा, जो हमारा यहाँ पे रिमाइंडर बचेगा वो यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा।
तो यहाँ पे रिटर्न हो रहा है 11। 11 कैसे हुआ, जैसे ही हम 23 को 12 से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर 11 बचेगा, तो यही हमारा रिमाइंडर रिटर्न कर देता है। तो ये जो operator होता है ये operator हमारा होता है अर्थमेटिक operator, और इसको हम बोलते हैं मॉड्यूलस। और मॉड्यूलस क्या करता है, वो हमारा रिमाइंडर को रिटर्न करता है। तो हम पहला 5 अर्थमेटिक operator कर चुके हैं, ये है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, तो इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमारा अगला operator है assignment operator. Assignment operator में क्या दिया हुआ है, इक्वल्स दिया हुआ, plus equals, minus equals, multiply equals. तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, तो जैसे कि हमारा एक यहाँ पे वेरिएबल बना हुआ है ए, और ए में हमारा 12 वैल्यू स्टोर किया हुआ है। तो अगर इसमें हम assignment operator यूज़ करेंगे तो हमको लिखना पड़ेगा ए इक्वल्स, पहले उस नाम का वेरिएबल बना लेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमारा वेरिएबल बना हुआ, फिर हम उस नाम को बस यहाँ पे लिखेंगे, वैर नहीं लिखेंगे, ए इक्वल्स, जैसे कि हमारा यहाँ पे 12 है तो यहाँ पे हम कर देंगे 12 के बदले 23, और सिंपली हम इसको यहाँ पे हम प्रिंट एलन में ए टाइप कर देंगे और इसको हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा 23 वैल्यू यहाँ पे हमारा प्रिंट करा है। या फिर हम इसको ऐसे भी कर सकते थे कि यहाँ पे हम प्लस कर देते प्लस 23, तो यहाँ पे पहले हमारा वेरिएबल में 12 दिया हुआ है और यहाँ पे हम प्लस इक्वल्स 23 करें और अब इसको हम यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे प्रिंट कर देगा। यहाँ पे ये हमारा 35 प्रिंट कर देगा। 35 क्यों प्रिंट किया, क्योंकि पहले से ये जो हमारा वेरिएबल है इसमें 12 स्टोर किया हुआ है और बाद में हम क्या बोलते हैं ए में और 23 हम जोड़ देते हैं। तो इस तरह हम प्लस को यूज़ करते हैं। इसी तरह हम माइनस मल्टीप्लाई को भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे हम इसको यहाँ पे हम माइनस दे देंगे और यहाँ से हम इसको रन करेंगे तो ये वैल्यू हमारा प्रिंट करेगा। तो ये हमारा वैल्यू प्रिंट करेगा 11। तो पहले वैल्यू था हमारा 12 और उसका रन किए तो यहाँ पे क्या किए a minus equals 23। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पहले जो हमारा वैल्यू 12 था तो 12 में हम क्या करेंगे, 12 में 23 को हम माइनस कर दे रहे हैं तो हमारा जो वैल्यू बचेगा वो होगा हमारा -11। तो इसी तरह हम और भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है प्लस कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवाइड। तो इसी तरह हम यूज़ करते हैं assignment operator. Assignment operator क्या करते हैं, पहले एक हम वेरिएबल बना लेते हैं, फिर उस वेरिएबल में हमको अगर कुछ चेंज करना है तो हम यूज़ करते हैं assignment operator. तो हम दो operator कर चुके हैं, अर्थमेटिक operator और दूसरा assignment operator. नेक्स्ट operator यहाँ पे दिया हुआ है कंपैरिजन operator. तो कंपैरिजन operator में यहाँ पे दिया हुआ है क्या बोलते हैं, smaller than, greater than, smaller than equals, greater than और इक्वल्स, not equals और इक्वल्स। तो यहाँ पे कैसे करना है, तो यहाँ पे जैसे हमारे पास दो वेरिएबल दिया हुआ था जिसका वैल्यू हम 12 और 23 स्टोर करके रखे थे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपल हम यहाँ पे लिख देंगे प्रिंट एलन और उसमें हम दे देंगे a is greater than B, यहाँ पे हम ये टाइप कर देंगे। तो यहाँ पे हम टाइप कर देंगे A is greater than B, और हमको इतना बस याद रखना है, ये जो हमारा होता है कंपैरिजन operator, ये हमारा ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है। जैसे यहाँ पे हम लिखे A is greater than B, तो ए का वैल्यू हमारा दिया हुआ है 12 और बी का वैल्यू हमारा यहाँ पे दिया हुआ है 23। तो यहाँ पे जैसे हम कंपेयर करें तो यहाँ पे ए का वैल्यू है 12, तो यहाँ पे कमेंट करके मैं लिखता हूँ, जैसे यहाँ पे ए का वैल्यू दिया है 12 और बी का वैल्यू हमारा यहाँ पे दिया हुआ है 23, और बीच में एक operator हम यूज़ कर रहे हैं वो है हमारा ग्रेटर देन। तो ऐसे यहाँ पे लिखा हुआ कि क्या 12 यहाँ 23 से बड़ा है, छोटा है, तो इसको रन करते हैं। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, यहाँ पे ये वेरिएबल का फॉर्म में लिखा हुआ और यहाँ पे ये ओवरऑल वैल्यू का फॉर्म में यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसको जैसे हम रन करेंगे तो यहाँ पे ये 20 ट्रू रिटर्न कर रहा है। क्यों रिटर्न कर रहा है? क्योंकि क्या ए स्मॉल है बी से, क्या 12 23 से स्मॉल है, तो ट्रू है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू रिटर्न कर रहा है। तो इसी तरह हम यहाँ पे दूसरा वैल्यू भी साइन कर सकते हैं, जैसे ये स्मॉलर देन था, अगर हम यहाँ पे ग्रेटर देन इंटर टाइप कर देंगे फिर इसको रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे प्रिंट करेगा, ये हमारा प्रिंट कर रहा है फॉल्स। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो हमारा 12 है वो 23 से बड़ा नहीं होता, इसलिए ये हमारा रिटर्न कर देगा फॉल्स। तो यहाँ पे और भी operator दिया हुआ है, smaller than, greater than, smaller than और इक्वल्स, यहाँ पे इक्वल्स वाला दिया, ग्रेटर देन और इक्वल्स, तो यहाँ पे दिया हुआ है not equals और इक्वल्स, और यहाँ पे एक और operator दिया हुआ है, इसको हम बोलते हैं इक्वल्स। तो यहाँ पे इसको यूज़ करते हैं डबल इक्वल्स को। डबल इक्वल्स को कैसे यूज़ करेंगे, इसको हटा करके यहाँ पे हम डबल इक्वल्स दे देंगे और इसको सिंपली राइट यहाँ से रन कर देंगे। तो जैसे हम इसको यहाँ से रन करेंगे तो ये हमारा रिटर्न कर रहा है फॉल्स। फॉल्स क्यों कर रहा है कि यहाँ पे इसका मतलब होता है ये जो हमारा यहाँ पे दिया हुआ है डबल इक्वल्स, इसका मतलब होता है क्या ये इक्वल है, तो यहाँ पे 12 is not equals 23, तो इसलिए ये रिटर्न कर रहा है फॉल्स। तो हम देख चुके हैं तीन operator, arithmetic operator, assignment operator and comparison operator. Next और लास्ट यहाँ पे हमारा operator दिया हुआ है लॉजिकल operator, तो इसको हम नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा PDF का, डाउनलोड कर लेना। So thanks for watching my video.